स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को दीदी हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी नमस्कार। अगर दीदी अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आप सभी को डे nrlm से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले दीदी आप सभी को अवगत कर दिया जाएगा। तो इसके लिए प्लीज़ हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही डे nrlm में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंच सूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय से वापसी, लेखा जोखा, इन पंच सूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है। तो चलिए दीदी ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, अधूरे सार्वजनिक शौचालय पर तैनात समूह की महिला के खाते में सत्ताईस हजार भेजा गया। जी हाँ दीदी, मालीपुर अंबेडकर नगर सार्वजनिक शौचालय का महज ढांचा खड़ा है। तो आप दीदी समझिए कि सफाई कैसे हो गई, सिर्फ ढांचे पे ही सफाई भी स्टार्ट हो गया है। सीट, टाइल्स, पानी की व्यवस्था समेत अन्य सुविधा व संसाधन नदारद है। यहाँ समूह की महिला को तैनात कर उसके खाते में सत्ताईस हजार रुपये की धन राशि भेज दी गई। प्रकरण जलालपुर तहसील के ग्राम पंचायत रुधौली अदाई के मजर कुल्हिया पट्टी का है। सरकार ने शादी विवाह समेत अन्य भीड़भाड़ वाले आयोजन में पहुंच रही भीड़, खुले में शौच ना जाए, इसके तहत ब्लॉक के हर गांव में सार्वजनिक शौचालय का निर्माण कराया जा रहा है। पूर्व प्रधान, जी हाँ, पूर्व ग्राम प्रधान ने कुलही पट्टी गांव स्थित प्राथमिक विद्यालय के खेल मैदान के लिए आरक्षित जमीन पर सार्वजनिक शौचालय का निर्माण शुरू कराया। ग्रामीणों व शिक्षकों की शिकायत पर उप जिलाधिकारी ने रोक लगा दी थी। इसके बावजूद शौचालय का ढांचा खड़ा कर दिया गया। उप जिलाधिकारी के रोक के बाद सार्वजनिक शौचालय में सीट, टाइल्स, पानी की व्यवस्था समेत अन्य संसाधन नहीं लगे। इसके बावजूद यहां समूह की महिला की तैनाती कर दी गई और उसके खाते में सत्ताईस हजार रुपये भेज दिया गया। यहां तैनात महिला विमला ने बताया कि मैं प्रतिदिन ड्यूटी कर रही हूं, तो क्या दीदी ये ड्यूटी सही है आप सभी समझ सकती हैं। तो अगर आप एक स्वयं सहायता समूह की महिला हैं, आप अपने समूह में, अगर आपके समूह में कोई दीदी जो है सामुदायिक शौचालय के लिए रखी गई हैं, तो आपका उत्तरदायित्व तो बनता है कि आप उस पर निगरानी रखें, क्या शौचालय हैं हैं तो किस प्रकार से हैं, साफ सफाई कर रही हैं या नहीं। अगर साफ सफाई दीदी नहीं कर रही हैं तो उनको मानदेय नहीं देना है। बीडीओ हरिनारायण ने बताया कि सभी सार्वजनिक शौचालय की सूची सचिवों से मांगी गई है। यदि शौचालय चालू नहीं है तो रुपया खर्च करने का अधिकार नहीं है। शौचालय पर लटक रहा ताला, स्वच्छता मिशन को लगा रहा पलीता। सम्मानपुर अंबेडकर नगर प्रधानमंत्री की महत्वाकांक्षी योजना स्वच्छ भारत मिशन को जिम्मेदार ही पलीता लगा रहे हैं। गांव को खुले में शौच मुक्त कर स्वच्छ बनाने की सरकार की मंशा प्रधान व सचिव के लापरवाही के चलते परवान नहीं चढ़ पा रही है। गांव में सामुदायिक शौचालय का निर्माण कराया गया, लेकिन उसका ताला नहीं खुल सका। अकबरपुर ब्लॉक के केशवपुर गांव में बने सामुदायिक शौचालय में ताला लटका रहा। इसका निर्माण जरूरतमंद लोगों के लिए किया गया था, लेकिन जिम्मेदारों की उदासीनता के कारण इसकी सुविधा नहीं मिल पा रही है। शौचालय के संचालन की जिम्मेदारी स्वयं सहायता समूह की महिला को दी गई है, लेकिन वह भी कभी कभार ही दिखाई पड़ती हैं। अगर दीदी आपके गांव में भी ऐसा हो रहा है तो आपका उत्तरदायित्व है कि आप सभी अच्छे से निगरानी करें। मानदेय तो दिया जा रहा है, लेकिन आप लोग को देखभाल भी करना है। इसके कारण सफाई व्यवस्था ध्वस्त है। संचालन के लिए छः हजार रुपये मानदेय और सफाई आदि मध्य में तीन हजार रुपये महीने अलग से दिया जा रहा है। तो आप सभी का कर्तव्य बनता है कि साफ सफाई करवाएं। फिर भी ब्लॉक अधिकारियों की अनदेखी स्वच्छता मिशन में बाधा बनी है। ग्रामीण मजबूर होकर खुले में शौच जाने को विवश हैं। यहाँ के ईश्वर चंद दीप नारायण विक्रम ने बताया कि इसकी शिकायत कई बार अधिकारियों से की गई, लेकिन ध्यान नहीं दिया गया। खंड विकास अधिकारी वीरेंद्र सिंह ने बताया कि जानकारी नहीं है, जल्द ही जांच कराकर कार्रवाई की जाएगी। अगर आपके गांव में ऐसा कुछ हो रहा है दीदी, तो आप लोग भी अपने ब्लॉक मिशन अधिकारी के कंप्लेन करें कि जो स्वयं सहायता को दीदी को काम दिया गया है वह कर रही हैं या नहीं। अगर कर रही हैं तो उन्हें मानदेय दे दिया जाए। अगर नहीं कर रही हैं तो आप लोग का उत्तर दायित्व तो बनता है कि आप लोग ही ना दें, क्योंकि आपकी भी ज़िम्मेदारी है, क्योंकि आपको ही स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को जो है यह नौकरी दी जा रही है कि हमारी महिलाएँ जो हैं जिम्मेदार हैं और ज़िम्मेदारी से अपना काम करेंगी। अगर ज़िम्मेदारी अच्छे से नहीं निभा रही हैं दीदी तो आप लोग का उत्तरदायित्व है कि आप लोग उनका मानदेय रोक सकती हैं और नहीं दें, क्योंकि अगर आप बिना काम किए ही मजदूरी देंगी तो इसमें कई प्रकार के घाटे होंगे। पहला घाटा कि आपका जो सामुदायिक शौचालय है वो साफ़ नहीं होगा। दूसरा कि जो उस शौचालय का लाभ उठाना चाहते हैं वो उठा नहीं पाएँगे। तीसरा कि आपके समूह में खुद विवाद स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि देखिए उसमें बारह या तेरह महिलाएँ रहती हैं। अब जो दीदी सामुदायिक शौचालय के लिए रखी गई हैं उन्हें ही मानदेय दिया जाएगा। अगर उनका नाम है, काम नहीं करेंगे, उन्हें आप मानदेय देंगी तो बाकी दीदियाँ जो है निराश हो जाएँगी, क्योंकि उनको तो काम भी नहीं मिला, मानदेय भी नहीं मिला और उनका यही सोच बैठेगा कि इनको बैठे बैठाए पैसा मिल रहा है और हम लोग को कुछ नहीं मिल रहा है। तो बाकी दीदियाँ भी पैसे का मांग करने लगेंगी, क्योंकि वो काम नहीं कर रही हैं, पैसा उनको दिया जा रहा है, तो और भी दीदियाँ पैसे मांगने लगेंगी उनसे और बहुत बड़ा विवाद स्टार्ट हो जाएगा। तो आप सभी से निवेदन है कि प्लीज़ प्लीज़ आप लोग अगर सामुदायिक शौचालय में हैं या जिस समूह की महिला सामुदायिक शौचालय में है, वो दीदियाँ ज़रूर ज़रूर ध्यान दें कि जो महिला को काम दिया गया है वो महिला अच्छे से काम करे, उनको समय से मानदेय दिया जाए। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप लोग सक्रिय रहेंगी तो हमारा समूह सक्रिय रहेगा और समूह सक्रिय रहेगा तो गरीबी ज़रूर दूर हो जाएगी। तो चलिए दीदी आज के वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते एक बार कहना चाहूँगी, इस अगर मेरे Prerana tv Channel को दीदी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 जल्द ही सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप शहर में रहती हैं, नगर पालिका के अंतर्गत आती हैं, तो आप हमारे दूसरे चैनल Prerana tv Channel शहरी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज के वीडियो बस इतना ही। धन्यवाद।